ये है नवरात्रि स्पेशल aloo ka halwa, जिसको आप किसी भी vrat में, त्यौहार में ऐसे भी बना के खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। इसके लिए मैंने चार उबले हुए और छिले हुए आलू लिए हैं, जिसको ठंडा कर दिया उबाल के। और अब इसको हम ये घिसनी से, जो थोड़ी मोटी वाली घिसनी है, उससे ग्रेट कर लेंगे सारा। तो पहले हम कुछ ड्राई फ्रूट्स को मोटा मोटा काट लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी चॉइस का कुछ भी ले सकते हैं। तो पैन में घी डाल के पहले इनको फ्राई करेंगे, मतलब एक क्रिस्पीनेस आ जाएगी। खूब जलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का गुलाबीपन आ जाए और फिर हम इसको निकाल के अलग रख लेंगे। और उसी पैन में हम और घी डालेंगे और फिर हम आलू को भूनेंगे। तो ये मैंने करीब एक टेबल स्पून के करीब शुद्ध घी लिया है। चार आलूओं के लिए इतना घी सफिशिएंट होता है, क्योंकि जब भूनते भूनते फिर वो बाद में रिलीज़ भी करता है घी। तो ये सारा डाल के और हम इसको धीमी धीमी आंच पे बस चलाते जाएंगे। करीब पाँच सात मिनट लगेंगे भूनते हुए। तेज़ आंच नहीं करना, नहीं तो नीचे से जल जाएगा और वो टेस्ट नहीं आएगा। तो इसको बिल्कुल धीमी आंच पे बहुत पेशेंस के साथ भूनना है। धीरे धीरे उसका कलर चेंज होगा, गुलाबीपन आ जाएगा। अब ये मैंने एक कटोरी में करीब आधा कटोरी के आसपास मैंने कुनकुने दूध में या हल्के गर्म दूध में सैफ़्रॉन के कुछ धागे भिगो दिए थे, तो वो दूध मैंने डाला है, सैफ़्रॉन मिल्क। ये दूध जब थोड़ा सूख जाता है ना, तो उसमें मावे का टेस्ट आ जाता है। तो आप चाहें तो दूध थोड़ा और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, बट धीरे धीरे डालेंगे ताकि वो सूखता जाए और वो पूरा मावे का टेस्ट आ जाएगा और बहुत अच्छा लगता है। जब सारा दूध सूख जाएगा तब हम इसमें शक्कर डालेंगे। शक्कर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इस हलवे में थोड़ा सा शक्कर ज़्यादा हो, मतलब थोड़ा ज़्यादा मीठा होना तो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि देखिए इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स तो है नहीं, तो ये शक्कर का टेस्ट इसमें थोड़ा मीठापन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो शक्कर घुलने तक हम पकाएंगे, पूरा एब्ज़ॉर्ब होने तक। तो ये देखिए सारा शक्कर एब्ज़ॉर्ब हो गया है और ये रेडी हो गया है। देखिए कितना अच्छा ग्लेज़ आया है ना। अब ये खाने के लिए रेडी है। अब हम पहले इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसको सर्व करेंगे। ये हलवा ना आप थोड़ा सा ज़्यादा बना के रख लीजिए और एक दो दिन तक चल जाता है, पर जब भी खाएं तो हल्का सा गर्म करके खाएं तो बस मज़ा ही आ जाएगा। तो बस इसको सर्व करते हैं और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, खाने का बिल्कुल मन करेगा कि तुरंत खा लो, बट गर्मा गर्म खाइए तो उसका मज़ा अलग ही है। तो आप भी बनाइए और इसी तरह की और रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो उसके लिए तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा ना।